जय श्री राम, जय Shri Ram, Radhe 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 Radhe. Krishna sir competitive app and Krishna sir YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। यह जो सेशन है, यह किसी भी गवर्नमेंट जॉब की आप तैयारी कर रहे हैं, उन सभी एग्जामों के लिए यह सेशन काफी महत्वपूर्ण होने वाला है। चाहे आप किसी स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, चाहे किसी स्टेट का दरोगा की तैयारी कर रहे हैं, शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं, SSC की तैयारी कर रहे हैं, या आप कर्मचारी चयन आयोग की तैयारी कर रहे हैं, कर्मचारी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, इन सभी एग्जामों के लिए यह सेशन जो है काफी महत्वपूर्ण होने वाला है। और आप एक बात पर ध्यान रखेंगे हमेशा, जब आप क्लास से जुड़े तो उस समय आपको करना क्या है, ना पीपीटी, ना पीडीएफ और ना ही नोट्स बनाने के चक्कर में पड़ना है। आप ध्यानपूर्वक क्लास को देखिए, सुनिए, समझिए और क्लास खत्म होने के बाद आप एक एक पॉइंट खुद से लिखिए और दोबारा उस वीडियो को चलाकर आप जो नोट्स तैयार किए हैं उसे मैच कराइए, तो आपको यह पता चलेगा कि आपका हंड्रेड परसेंट बिना देखे आपकी तैयारी हो चुकी है, आपको नोट्स बनाने की आवश्यकता दोबारा नहीं पड़ेगी। तो हम लोग समय गंवाए बिना अपने इस सेशन के क्वेश्चन आंसर पर चलते हैं, जो कि आपका साइंस का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। साइंस प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन यह जो है आपका KRISHN SIR कॉम्पिटिटिव ऐप है, जिस ऐप पर आप अभी क्लास को देख रहे हैं। अगर आप यूट्यूब चैनल पे आप इस क्लास को देख रहे हैं तो आप प्ले स्टोर से KRISHN SIR कॉम्पिटिटिव ऐप को डाउनलोड कर और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। इस सेशन का यह पहला क्वेश्चन है और पहला क्वेश्चन जो है, निम्नलिखित में से कौन यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित करता है? चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं। देखिए, यह जो टॉपिक है यह आपका ऊर्जा के रूपांतरण टॉपिक से यह क्वेश्चन आया हुआ है कि कौन सा इसमें से यंत्र है जो कि यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित करते हैं। तो यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरण जो करेगा इसमें से आपका सितार हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सितार हो जाएगा। जो भी वाद्य यंत्र होते हैं लगभग वे सभी वाद्य यंत्र यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलते हैं। यह सितार है, मंदिरों का घंटी, तबला, ढोलक, यह जो भी है यह आपका यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरित करते हैं। अब आप लोग के माइंड में आ रहा होगा क्वेश्चन कि गुरुजी जो शेष बच्चे हैं यह ऊर्जा का रूपांतरण कैसे करते होंगे।
तो मेरा विद्युत सेल जो है यह रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। जो हमारा विद्युत सेल है यह रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। ट्यूबलाइट जो है यह हमारा विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलता है। ट्यूबलाइट विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलता है। और लाउड स्पीकर जो है यह विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। लाउड स्पीकर क्या करेगा? तो जो विद्युत ऊर्जा होगा उसे ध्वनि ऊर्जा में बदल देगा। ट्यूबलाइट जो होगा यह विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलेगा। सितार जो है यह यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलेगा। और विद्युत सेल जो है ये रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। ऐसे ही बहुत सारे यंत्र हैं जो कि ऊर्जा का रूपांतरण करते हैं। तो आप उसे एक एक कर माइंड में फिट करिए। हम लोग देखेंगे विद्युत मोटर। क्या देखने वाले हैं? विद्युत मोटर। हम लोग देख लेंगे विद्युत मोटर। तो विद्युत मोटर जो है, देखिए विद्युत मोटर, विद्युत मोटर जो है यह विद्युत ऊर्जा को, यह विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक, यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। विद्युत मोटर क्या करेगा? तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। फिर आप लोग डायनेमो देखिए, डायनेमो जो होता है, डायनेमो, यह डायनेमो आपको यांत्रिक ऊर्जा को, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, में बदलता है। आप सभी देखें, विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, डायनेमो जो है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। वैसे ही आप देखिएगा लाउड स्पीकर जो था मेरा, लाउड स्पीकर, यह लाउड स्पीकर जो है यह विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में, ध्वनि ऊर्जा में। लाउड स्पीकर क्या करता है? विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है।
माइक्रोफोन, माइक्रोफोन जो होता है यह आपका माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, ऊर्जा में बदलता है। देखिए आप चार चीजें यहां देखें, विद्युत मोटर जो है यह आपको विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। विद्युत मोटर क्या किया, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। डायनेमो जो है यह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला, डायनेमो। लाउड स्पीकर जो है, लाउड स्पीकर यह विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। और आपका माइक्रोफोन जो है, माइक्रोफोन यह आपका ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला। और यहां आप लोग देख चुके थे कि आपका जो ट्यूबलाइट है, देखिए यह ट्यूबलाइट जो है, ट्यूबलाइट यह आपका विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में, विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में आपका ट्यूबलाइट बदलता है। ट्यूबलाइट क्या करेगा, तो ट्यूबलाइट जो है यह विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलेगा। वैसे ही आप ध्यान दीजिए, विद्युत बल्ब एक होता है, विद्युत बल्ब जो घरों में लगे होते हैं, यह क्या करेगा, तो विद्युत बल्ब जो है यह विद्युत, विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा के साथ साथ, प्रकाश ऊर्जा के साथ ऊष्मा ऊर्जा में बदलता है। ध्यान दीजिए, आपका जो ट्यूबलाइट था, यह आपका जो ट्यूबलाइट था यह विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलता है, जबकि आपका विद्युत बल्ब जो है यह विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में तो बदलेगा ही, साथ ही साथ इसे ऊष्मा ऊर्जा में भी बदलता है। क्या करता है, विद्युत बल्ब जो है यह विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलेगा ही, साथ ही साथ यह ऊष्मा ऊर्जा में भी बदलता है, जबकि ट्यूबलाइट जो होता है वह विद्युत ऊर्जा को सिर्फ सिर्फ प्रकाश ऊर्जा में बदलेगा। अब जो आपका है विद्युत सेल, तो विद्युत सेल आप सभी देख चुके हैं, यह विद्युत ऊर्जा को यानी रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। और सितार जो है, सितार को भी देख लीजिए, यहीं पर आपका जो सितार है, सितार यह क्या करेगा, यांत्रिक ऊर्जा को, सितार यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि, ध्वनि ऊर्जा में सितार बदल देता है। यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में सितार क्या करेगा? सितार जो है यह यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। तबला जो है यह यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलेगा। मंदिरों में लगी घंटी या किसी प्रकार का घंटी, वह भी क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलेगा। मोमबत्ती जो होते हैं, मोमबत्ती, मोमबत्ती जो है जो कि रसायन से बना होता है, मोमबत्ती रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश के साथ साथ ऊष्मा ऊर्जा में भी बदलते हैं। प्रकाश, मोमबत्ती जो है यह रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में बदलता है। तो अभी जो आप टॉपिक देख रहे हैं, यह टॉपिक जो है ऊर्जा का रूपांतरण है। अब हम लोग इसे तो देखें ही, साथ साथ में इसे हम एक चार्ट सेक्शन में सीक्वेंस वे में देख लेंगे। तो देखिए यह आपके सामने जो चार्ट सेशन है, इस चार्ट सेशन में आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ यह भी माइंड में रखे रहिएगा कि क्लास के दौरान ही आपको याद हो जाए। तो आप डायनेमो देखें, डायनेमो में क्या देखें, डायनेमो जो है यह डायनेमो आपका यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। डायनेमो क्या करेगा? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलेगा। विद्युत मोटर क्या करेगा? विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलेगा। विद्युत सेल जो होता है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। सौर सेल जो होता है, सौर सेल यानी सोलर प्लेट, सोलर सेल, यह आपको सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। मोमबत्ती जो है आपका रासायनिक ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में बदलता है। मोमबत्ती जो है, मोमबत्ती रसायन से बना है तो मोमबत्ती रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में बदलता है। विद्युत बल्ब जो है यह विद्युत ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में बदलता है, जबकि ट्यूबलाइट जो होता है यह विद्युत ऊर्जा को सिर्फ प्रकाश ऊर्जा में बदलता है। सितार जो है यह यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। माइक्रोफोन जो है यह ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलते हैं। माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलते हैं। माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलते हैं, जबकि लाउड स्पीकर जो है वह विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलते हैं। विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलते हैं। तो आप एक बार आइए इसको स्केच करके बताते हैं, और आप सभी भी ऐसे ही पढ़िएगा जो भी टॉपिक आपको पढ़ना है। तो देखिए डायनेमो जो है, यह डायनेमो आपको यांत्रिक ऊर्जा को, डायनेमो जो है यांत्रिक ऊर्जा को, डायनेमो जो है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। डायनेमो जो है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। विद्युत मोटर, तो विद्युत लगा है तो विद्युत मोटर जो है यह विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलेगा। विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। अब विद्युत बल्ब जो है, अब विद्युत बल्ब तो यह विद्युत ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में बदलेगा। विद्युत बल्ब जो है, विद्युत बल्ब यह विद्युत ऊर्जा को, विद्युत बल्ब जो है यह विद्युत ऊर्जा को प्रकाश और ऊष्मा ऊर्जा में बदलता है। विद्युत बल्ब जो है विद्युत ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में बदलता है। क्या? आपका विद्युत बल्ब। उसके बाद हम लोग देखेंगे ट्यूबलाइट। ट्यूबलाइट जो है यह विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा, सिर्फ प्रकाश ऊर्जा में बदलता है। ट्यूबलाइट विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलता है। ट्यूबलाइट जो है, ट्यूबलाइट विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलता है। उसके बाद हम लोग देखे थे विद्युत सेल, यह रासायनिक ऊर्जा को, यह रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलेगा। सोलर सेल यानी सौर प्लेट जो होता है यह सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, सोलर सेल यह सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, सौर सेल यह जो है सौर ऊर्जा को, सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। माइक्रोफोन यह विद्युत ऊर्जा को, माइक्रोफोन होता है, सॉरी माइक्रोफोन जो है यह ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। माइक्रोफोन जो है, माइक्रोफोन जो है यह ध्वनि ऊर्जा को, माइक्रोफोन जो है ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। माइक्रोफोन जो है यह ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, जबकि लाउड स्पीकर जो है वह विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। लाउड स्पीकर जो है, लाउड स्पीकर यह विद्युत ऊर्जा को, लाउड स्पीकर जो है यह विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। लाउड स्पीकर जो है यह विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। मोमबत्ती, मोमबत्ती जो है यह रासायनिक ऊर्जा को, मोमबत्ती जो है, मोमबत्ती यह रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में, रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में जो है यह मोमबत्ती बदलने का काम करता है, यानी ऊर्जा का रूपांतरण करता है। और सितार जो है, सितार जो है आपका यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में, सितार जो है यह यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। इस तरह से आप सभी ऊर्जा का रूपांतरण देख चुके हैं। एक बार जब भी इसको पढ़िएगा, जब भी बोलिएगा, आप ऐसे नंबरिंग करके बोलिएगा। एक नंबर विद्युत मोटर यह विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। दो नंबर डायनेमो, डायनेमो जो है यह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, जबकि विद्युत मोटर जो है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। फिर आप क्या करें, ये दो का पेयर बना लीजिएगा। फिर लाउड स्पीकर, लाउड स्पीकर जो है यह विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। लाउड स्पीकर विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है, जबकि माइक्रोफोन जो है यह ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। दो का पेयर इसका भी कर लीजिएगा। वैसे ही ट्यूबलाइट और विद्युत बल्ब, ट्यूबलाइट जो है वह विद्युत ऊर्जा को सिर्फ प्रकाश ऊर्जा में बदलता है। ट्यूबलाइट विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलेगा, जबकि विद्युत बल्ब जो होगा वह आपका विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा के साथ साथ ऊष्मा ऊर्जा में भी बदलता है। फिर हम लोग देखेंगे मोमबत्ती जो कि रसायन से बना है, तो वह मोमबत्ती जो है रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में बदलता है। सोलर प्लेट यानी सौर सेल, सौर सेल जो है यह सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलेगा। सौर सेल सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलेगा। और सितार जो है यह यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। मंदिरों की घंटी यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलेगा। विद्युत सेल जो देखें यह रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। तो यह आप ऊर्जा के रूपांतरण संबंधित जो भी महत्वपूर्ण तथ्य है जो कि अभी तक एग्जामों में दिखे हैं यहाँ से क्वेश्चन, वह सारे इंपोर्टेंट जो पॉइंट है आपको ऊर्जा के रूपांतरण से इस टॉपिक में कराए गए हैं। अगले क्वेश्चन को हम लोग देखिए, क्वेश्चन नंबर दो, अरक्तता। अरक्तता का पता, देखिए अरक्तता को रोग पता लगाने में किस तत्व के समस्थानिक का उपयोग किया जाता है। यानी हम लोग देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण तत्वों के समस्थानिक और उन समस्थानिकों का उपयोग, उन समस्थानिकों का उपयोग उसको पहले समझ लेंगे और फिर इस क्वेश्चन को हम लोग बनाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखने वाले हैं एफ ई। देखिए सबसे पहले हम लोग जो देखेंगे वह देखने वाले हैं एफ ई उनसठ, और यह एफ ई उनसठ जो है यह आपका अरक्तता का पता लगाने के लिए, पता लगाने के लिए सोडियम 24, यह सोडियम 24 जो है इसका कार्य रक्त में थक्का पता लगाने के लिए। उसके बाद हम लोग देखने वाले हैं सोडियम 24 के बाद आयोडीन 131, और आयोडीन जो 131 है यह थायराइड ग्रंथि के उपचार के लिए। उसके बाद हम लोग देखने वाले हैं आर्सेनिक, आर्सेनिक 74, यह आर्सेनिक जो 74 है इसे ट्यूमर का पता लगाने के लिए।
वैसे ही हम लोग देखेंगे कोबाल्ट 60, यह कोबाल्ट 60 जो है यह रक्त कैंसर के नियंत्रण के लिए, रक्त कैंसर से संबंधित है कोबाल्ट 60। फिर हम लोग देखने वाले हैं फास्फोरस 32, यह जो है आपका ल्यूकेमिया कैंसर, यह ल्यूकेमिया कैंसर से संबंधित है, उसका पता लगाने के लिए हम लोग देखते हैं। एफ ई उनसठ आप लोग जो देखें, यह एफ ई उनसठ जो है, एफ ई उनसठ यानी लोहा उनसठ जो है, यह अरक्तता का पता लगाया जाता है इससे। सोडियम 24, सोडियम 24 जो है इसे रक्त का शरीर में थक्का कहाँ इसका पता यानी इसकी जांच की जाती है। सोडियम 24 से रक्त का थक्का पता लगाया जाता है। और आयोडीन, आई जो संग आयोडीन का है तो आयोडीन 131, यह थायराइड ग्रंथि को ठीक करने के लिए इसकी जांच की जाती है, तो आयोडीन 31 थायराइड ग्रंथि के उपचार से संबंधित है। आर्सेनिक एएस जो है, आर्सेनिक 74, आर्सेनिक 74 का प्रयोग हम लोग ट्यूमर का पता लगाने के लिए किया जाता है। कोबाल्ट जो है 60, यह रक्त कैंसर से संबंधित है, जबकि फास्फोरस 32 जो है यह ल्यूकेमिया कैंसर से है। अब हम लोग देख लेंगे यूरेनियम 235, हम लोग देखेंगे यूरेनियम 235 और यह जो है चट्टानों, चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए, चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए यूरेनियम 235 का प्रयोग किया जाता है। यह जितने भी है सारे के सारे तत्वों के समस्थानिक, महत्वपूर्ण समस्थानिक है, जिसका कहीं ना कहीं प्रयोग है। और यहां से एक क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में बनते ही हैं, फिक्स है कि ये आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन यहां से आएंगे। अब आइए इसे चार्ट के सहारे आप सभी एक एक पॉइंट को बारीकी से समझिए। ऐसे तो आप सभी को यह याद करा दिया गया अभी जस्ट, लेकिन एक बार इसे आप सभी बारीकी से समझे। अभी आप लोग देखे हैं यूरेनियम 235, यूरेनियम 235 जो है यह चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए, देखिए यह आपका यूरेनियम 235 है। यूरेनियम 235 जो है इसे हम लोग क्या करेंगे, तो ध्यान रखे, रखना है चट्टान, चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, तो चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए हम लोग यूरेनियम 235 का प्रयोग करते हैं। चट्टानों की आयु ज्ञात कैसे होता है, तो चट्टानों की आयु जो ज्ञात की जाती है यह यूरेनियम 235 से ज्ञात की जाती है। उसके बाद हम लोग देखेंगे सोडियम, सोडियम 24, यह सोडियम 24 जो है यह रक्त का थक्का पता लगाने के लिए, सोडियम 24 रक्त के थक्के पता लगाने में इसका प्रयोग किया जाता है सोडियम 24 का। सोडियम 24 का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो रक्त का थक्का पता लगाने के लिए। यूरेनियम 235 का प्रयोग जो किया जाता है चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए, और सोडियम 24 का प्रयोग रक्त का थक्का पता लगाने के लिए। वैसे ही कोबाल्ट 60 जो है, यह कोबाल्ट 60 जो है यह रक्त कैंसर पर नियंत्रण करने के लिए, यानी रक्त कैंसर को नियंत्रित करने के लिए, रक्त कैंसर का पता लगाने के लिए, रक्त कैंसर का नियंत्रण करने के लिए कोबाल्ट 60 का प्रयोग किया जाता है। कोबाल्ट 60 जो है यह रक्त कैंसर को नियंत्रित करने के लिए है। जबकि आप सभी देखे थे आर्सेनिक चौहत्तर, आर्सेनिक चौहत्तर जो है यह आर्सेनिक चौहत्तर का प्रयोग ट्यूमर का पता लगाने के लिए, आर्सेनिक चौहत्तर का प्रयोग जो किया जाता है यह ट्यूमर का पता लगाने के लिए। आर्सेनिक चौहत्तर किसके लिए है? तो आर्सेनिक चौहत्तर जो है यह आपका ट्यूमर का पता लगाने के लिए है। फिर आप सभी देखे थे आयोडीन 31, आयोडीन 31 जो है यह थायराइड ग्रंथि के उपचार में, थायराइड ग्रंथि के उपचार में किसका प्रयोग किया जाता है? तो आर्सेनिक आयोडीन 131, आयोडीन 131 जो है इसका थायराइड ग्रंथि के उपचार में किया जाता है। फास्फोरस 32 जो है यह फास्फोरस 32 ल्यूकीमिया कैंसर के उपचार में, ल्यूकेमिया के उपचार में, यह ल्यूकेमिया के उपचार में फास्फोरस 32 का प्रयोग किया जाता है। जबकि अरक्तता का रोग पता लगाने के लिए, अरक्तता रोग पता लगाने के लिए एफ ई उनसठ का प्रयोग किया जाता है, जो आपको एक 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 पॉइंट आपको करा दिया गया है। और आपका क्वेश्चन यह क्या था देख लीजिए एक बार, यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन था ध्यान दीजिएगा, आपका क्वेश्चन जो था और रक्तता रोग पता लगाने में, तो आप सभी अभी देखे हैं सोडियम 24 का प्रयोग जो किया गया था यह हम लोग को रक्त का, रक्त का थक्का पता लगाने के लिए। वैसे ही हम लोग देखे हैं आर्सेनिक चौबीस चौहत्तर, आर्सेनिक चौहत्तर जो है इसे ट्यूमर, ठीक है, ट्यूमर का पता लगाने के लिए। वैसे ही आयोडीन देखे हैं हम लोग, यह थायराइड, थायराइड ग्रंथि से संबंधित है। और अरक्तता के लिए क्या है? अरक्तता, यह अरक्तता के लिए आपका लोहा उनसठ, इसका जवाब क्या हो जाएगा? एफ ई उनसठ, एफ ई उनसठ जो है अरक्तता के लिए है। आयोडीन है थायराइड ग्रंथि के लिए, आर्सेनिक चौहत्तर ट्यूमर के लिए, सोडियम जो है यह रक्त में थक्का पता लगाने के लिए है। अब हम लोग चलेंगे अपने तीसरे क्वेश्चन पर। तीसरा क्वेश्चन जो है एल्कीन श्रेणी का सामान्य रासायनिक सूत्र क्या है? एल्कीन श्रेणी का, देखिए हमारा हाइड्रोकार्बन जो है, हाइड्रोकार्बन तीन प्रकार का होता है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन और एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन। संतृप्त हाइड्रोकार्बन में आपका एल्केन आता है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में आपका एल्कीन और एल्काइन आता है, और एरोमेटिक में हम लोग देखेंगे बेंजीन आता है। तो सर्वप्रथम हम लोग देख लेंगे, देखा जाए बारीकी से हम लोग समझेंगे इसको।
एल्केन, एल्कीन और एल्काइन। अब जो है एल्केन का हमारा होता है, देखिए इसमें होता है कार्बन और हाइड्रोजन, तो कार्बन के जितनी संख्या होगी हाइड्रोजन जो है उसके दो गुने से हाइड्रोजन कार्बन की जो संख्या होगा हाइड्रोजन उस संख्या के दो गुने से दो ज्यादा होगा। यानी यह फॉर्मूला जो बन जाता है C N H two N plus two, यह फॉर्मूला जो है आपका किसका हो गया, एल्केन का। एल्कीन का जो होता है कार्बन जितना होगा उसका दुगुना हाइड्रोजन होगा, और यह फॉर्मूला क्या बन गया, C N H two N, यह एल्कीन का फॉर्मूला हो गया। और एल्काइन जो है जितने आपके कार्बन होंगे हाइड्रोजन उसके दो गुना से दो कम होगा। यानी आप देखें इसमें दो जोड़ दिए हैं, यानी देखिए इस फॉर्मूला में C N H two N में आप क्या किए हैं, दो जोड़ दिए हैं, इसमें दो छोड़ दिए हैं, इसमें जोड़ा गया है, इसमें जोड़ा गया है, इसमें छोड़ा गया है, इसमें देखिए यहाँ कुछ भी नहीं है यानी छोड़ा गया है, और एल्काइन में घटाया गया है। कितना घटाया गया है, तो देखिए दो घटाया गया है, यानी जोड़ो छोड़ो और घटाओ। Alkane alkene alkyne, alkane C N H two N plus two, C N H two N plus two, यह एल्केन का फॉर्मूला हो गया। एल्कीन इसमें C N H two N इसमें छोड़ दिया गया उस दो को, पहले वाला में दो जोड़ा गया है, दूसरे वाला में दो छोड़ दिया गया है, तीसरे वाले में दो को घटा दिया गया है। यानी एल्काइन का फॉर्मूला क्या हुआ था, C N H two N minus two. अब देखेंगे कि आपसे जो क्वेश्चन आया था पूछ रहा था एल्कीन श्रेणी का समान रासायनिक सूत्र क्या है, तो एल्कीन का बात कर रहा है, कीन इन, इन का बात कर रहा है, तो देखिए इन वाला फॉर्मूला यही है, तो आप इस फॉर्मूला ऑप्शन ए को क्लिक कर दीजिएगा। अब बात आया कि गुरुजी हाइड्रोकार्बन तीन प्रकार का था, संतृप्त, असंतृप्त, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन। तो एल्केन ग्रुप एक बताया है, एल्केन जो है संतृप्त हाइड्रोकार्बन का एग्जाम्पल में आ जाएगा ग्रुप, और असंतृप्त में एल्कीन और एल्काइन आता है। तो गुरुजी मीथेन जो है, मीथेन यानी मीथेन का फॉर्मूला आपको पता है, मीथेन सी एच फोर, उसके बाद से प्रो, प्रोपाइन, प्रोपाइन, ब्यूटीन, ब्यूटीन। गुरुजी इन सभी का फॉर्मूला क्या होगा और यह किस ग्रुप में आएंगे? तो आप सभी को सारा का सारा जो है थ्योरी दे दिया गया है। फॉर्मूला अगर आपको पता है एल्केन, एल्कीन और एल्काइन का, तो आप सभी को बना लीजिएगा। देखिए एल्केन जो होता है यानी इसमें एन लगा है, एल्कीन जो है इसमें इन लगा है और एल्काइन जो है इसमें आइन लगा है। जिसमें एन लगा होगा उसमें C N H two N plus two कर देना है, जिसमें इन लगा है कुछ नहीं करना है, जो सेम है इतना ही रहना है, इसमें दो घटाना है ना जोड़ना है, कुछ नहीं करना है। और आइन वाला में दो घटा लेना है और फॉर्मूला खुद आप बना लीजिएगा। देखिए कैसे फॉर्मूला का शुरुआत होता है। देखिए meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, oct, non, dec. यह आपका देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस। अब इसी पे आप चाहे तो एल्केन ग्रुप बनाइए, एल्कीन ग्रुप बनाइए या एल्काइन ग्रुप बना लीजिए। देखिए कैसे बन जाएगा। अब मीथेन जो था तो मीथेन एक नंबर पे आता है, तो देखिए कार्बन अगर हम एक ले रहे हैं और यह एन वाला है, किस कौन वाला है, एन वाला, देखिए तो कार्बन अगर एक ले रहे हैं तो हाइड्रोजन जो होगा यह कार्बन का दो गुना और प्लस दो, क्योंकि फॉर्मूला में यही है, कार्बन जितना लीजिएगा उसका दो गुना और दो जोड़ देना है। तो कार्बन लिए थे एक तो एक लिख दिए, अब दो एक कम दो प्लस दो यानी चार, तो यह किस ग्रुप में आएगा मीथेन, तो मीथेन तो ऐसे ही पहचान में आ गया आपका एल्केन ग्रुप है, क्योंकि यहाँ पर एक का ऐसे हम लोग समझ लेंगे, एक अगर कार्बन एक है तो उसका दो गुना दो हुआ और प्लस दो जोड़ा गया यानी चार लिखा हुआ है, यानी मीथेन किस ग्रुप में आ गया आपका, एल्केन ग्रुप में आ गया। फॉर्मूला भी बना सकते हैं। अब देखिए प्रोपाइन है यानी आइन वाला है, तो आइन वाला, आइन वाला फॉर्मूला क्या है, C N H two N minus two. अब उसी फार्मूला पे इसको आप फार्मूला भी लिख सकते हैं। प्रोप है तो देखिए मीथ ईथ प्रोप यानी तीसरे नंबर पे यानी कार्बन का तीन, कार्बन अगर तीन ले रहा है, देखिए एक दो तीन प्रोप तीन नंबर पे आ रहा है, तो हाइड्रोजन जो होगा यह कार्बन के दुगुना से दो कम, तो तीन दूनी कार्बन का दुगुना कितना हुआ, यहाँ पे टू एन है तो तीन दूनी छः और उसमें से दो माइनस कर लेना है तो कितना हो जाएगा, तीन दूनी छः और दो माइनस कीजिएगा चार, और यह आपका जो हो जाएगा यह प्रोपाइन का फॉर्मूला हो जाएगा। और प्रोपाइन जो है यह एल्काइन ग्रुप में आएगा।
अब वैसे ही ब्यूटीन बनाना है, तो ब्यूटीन आप कैसे बनाइएगा, इन वाला है। अब इन वाला देखिए यही है, इन वाला में क्या करना था, ना दो जोड़ना है ना दो घटाना है, सीधे जितना कार्बन होगा हाइड्रोजन उसका दुगुना होगा। अब ब्यूटीन तो मीथ ईथ प्रोप ब्यूट यानी चार नंबर, अगर कार्बन आप चार ले रहे हैं तो हाइड्रोजन बस इसका दुगुना कर देना है आठ। यह आपका ब्यूटीन का फॉर्मूला हो गया। अब इसी को हम लोग चार्ट से देख लेंगे। देखिए जितना आप सभी को बताया है सारे के सारे जो भी है आपके चार्ट में इसे पढ़े हैं। आपको बताया गया था, ध्यान दीजिएगा, आपको बताया गया अभी जस्ट हाइड्रोकार्बन के बारे में। हाइड्रोकार्बन जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं, संतृप्त हाइड्रोकार्बन, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन और एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन। यह आपको जस्ट मैं बता चुका हूं। तो हाइड्रोकार्बन तीन प्रकार के, संतृप्त हाइड्रोकार्बन, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन और एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन। संतृप्त हाइड्रोकार्बन में आपको बताए थे एल्केन वाला आता है, देखिए एल्केन ग्रुप आता है और इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो C N H two N plus two, यह एल्केन ग्रुप का फॉर्मूला होता है। यह जो जितना भी लिखा गया है यह सारे के सारे इसी फॉर्मूला बेस्ड पे है। कैसे आप सभी देखिए, तो आप देख रहे हैं मीथेन, आपको बताए थे हम meth eth meth eth prop but pent hex hept, उसके बाद से ऑक्ट नॉन और डेक, यानी इसका हम लोग नंबरिंग कर देंगे तो एक नंबर, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस। आपको बताया गया था कि जितना आपका कार्बन होगा, देखिए कार्बन एक है तो हाइड्रोजन जो होगा उसका दुगुना से दो ज्यादा, तो एक का दुगुना दो और दो जोड़ दिया गया चार, यानी आपका यह मीथेन जो है यह किस ग्रुप में आ जाएगा, एल्केन ग्रुप में, क्योंकि इसी फॉर्मूला बेस्ड पे है। इथेन, इथेन का क्या मान है, दो, इथ का दो, तो कार्बन अगर दो लीजिएगा तो हाइड्रोजन दो दूनी चार प्लस दो यानी छह हो जाएगा। यह सारे उसी फंडा पे आप चेक करिएगा, इसी फंडा पे है। कार्बन का मान जितना इसमें से बैठाइएगा उतना ही हाइड्रोजन उसके दुगुने से दो ज्यादा होंगे। वैसे ही आपको एल्कीन ग्रुप में है तो देखिए संतृप्त हाइड्रोकार्बन में सिर्फ एल्केन आएगा और असंतृप्त में आप सभी को बताए थे कि एल्कीन आता है और एल्काइन आता है, तो यह भी उसी फंडे पर बना हुआ है।
और एल्काइन ग्रुप भी उसी फंडा पे जो आप सभी को पहले मैं बता चुका हूं। यह एल्कीन ग्रुप जो है इस फंडा पे बना है, C N H two N इस फंडा पे है, सारा उसी फंडा पे है। यानी कार्बन जितना होगा उसका सिर्फ दो गुना हाइड्रोजन होगा। देखिए कार्बन दो है, हाइड्रोजन चार है, कार्बन तीन है, हाइड्रोजन छह है, कार्बन चार है, हाइड्रोजन जो है आठ है, कार्बन पांच है, हाइड्रोजन दस है। यानी सी कार्बन जितना होगा हाइड्रोजन उसका दुगुना होगा। और एल्काइन ग्रुप में आपको बताया था इसका फॉर्मूला होता है C N H two N minus two, यानी कार्बन जितना होगा हाइड्रोजन उस कार्बन के दुगुने से दो कम होगा। देख लीजिए आपका कार्बन दो है, हाइड्रोजन भी दो है, कार्बन दो तो हाइड्रोजन दो गुना करिएगा तो कार्बन दो है तो हाइड्रोजन चार हो जाएगा, दो कम कर दीजिएगा दो हो जाएगा। कार्बन तीन है तो हाइड्रोजन देखिए तीन दूनी छः, दो कम करके लिखा गया है चार, वह उसी फंडा पर यह काम कर रहा है। तो आप सभी इस जो चार्ट है इस चार्ट को समझ चुके होंगे। अब जो है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन आप देख लिए संतृप्त हाइड्रोकार्बन की विशेषता और उसका जो भी है जो जो ग्रुप में आएगा। असंतृप्त में आप दो ग्रुप देखें, एक एल्कीन और एल्काइन, इसको भी देख लिए। और एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन में हम लोग देखेंगे कि आपका जो बेंजीन आता है सी सिक्स एच सिक्स, यह आपका एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन के एग्जाम्पल है। तो चलिए अब हम लोग चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, यह आपका मेनिजाइटिस नामक रोग किसके कारण होता है? तो मेनिजाइटिस नामक रोग जो है यह आपका वायरस यानी विषाणु के कारण होता है। किसके कारण होता है? मेनिजाइटिस नामक रोग जो होता है यह आपका मेनिजाइटिस नामक रोग आपका विषाणु के कारण होता है। अब विषाणु के कारण रोग होता है तो क्या हर एग्जाम में मेनिजाइटिस ही देंगे? हर एग्जाम में मेनिजाइटिस ही नहीं आएगा ना, इसके स्थान पे दूसरा भी रोग दे सकता है वायरस से होने वाला। तो उसको हम लोग एक ट्रिक के माध्यम से देखेंगे, लेकिन उसको या, उस ट्रिक को ना याद करना है, जो बीमारी है उसको माइंड में फिट करना है, क्योंकि ट्रिक जो होता है वह आपके लिए हमेशा उपयोगी नहीं होगा। आप ट्रिक याद करने के बजाय आप उस बीमारी को माइंड में फिट करिए, क्योंकि एग्जाम में ट्रिक मिस भी कर सकता है। ट्रिक छोटे छोटे कोई ऐसा पॉइंट है जिसमें ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, उसके लिए ट्रिक को देखा जाता है। तो यहाँ पे एक ट्रिक देखिए आप लोग, मेरी कॉपी अट्रैक्ट चीख छोड़ गई। अब इससे क्या होगा, जितने वायरस से होने वाले रोग हैं इसी में आ जाएंगे। वायरस के जो खोजकर्ता है वह इवान ओस्की है। तो देखिए इसमें हमारा जो बीमारी आ जाएगा, अभी जिस बीमारी का जिक्र हो रहा है वह आपका जो बीमारी है मेनिनजाइटिस, रेबीज, पोलियो, पीलिया, एड्स, ट्रेकोमा जो कि आंख की बीमारी है, ट्रेकोमा, चेचक, खसरा, छोटी माता, डेंगू, गलसोथ और इन्फ्लुएंजा। यह जो है आप जितने ही बीमारी देखें यह सारे के सारे बीमारी जो है यह वायरस से होने वाले है। आप देखिए मेरी पोपी एट्रैक चीख छोड़ गई, यानी मे से मेनिंजाइटिस, री से रेबीज, पो से पोलियो, पी से पीलिया, ए से एड्स, ट्रैक से ट्रेकोमा, चे से चेचक, ख से खसरा, छ से छोटी माता। यह जो चेचक होता है उसका छोटा रूप छोटी माता, ड से डेंगू, ग से गलसोथ और ई से इन्फ्लुएंजा। यह जितनी भी बीमारी आप देखे, क्या क्या देखे तो मेनिंजाइटिस देखे, रेबीज देखे, पोलियो देखे, पीलिया देखे, एड्स देखे, ट्रेकोमा देखे, चेचक देखे, खसरा, छोटी माता, डेंगू, गलसोथ, इन्फ्लुएंजा। उसके बाद आप और याद कर लीजिएगा कोविड, कोविड नाइन्टीन जो था, उसके बाद आपका एच फाइव एन वन यानी स्वाइन फ्लू और एच वन एन वन। देखिए एच फाइव एन वन जो है, सॉरी, यह बर्ड फ्लू होगा और एच वन एन वन जो होगा यह आपका स्वाइन फ्लू होगा। जेई जापानी इंसेफ्लाइटिस, चमकी बुखार, हार्पीज, क्या ले लीजिए herpes, herpes, hepatitis B, hepatitis C, यह जितने भी है यह वायरस से होने वाले रोग है। वायरस से होने वाले रोग में आप क्या क्या देखें तो मेनिंजाइटिस, रेबीज, पोलियो, पीलिया, एड्स, ट्रेकोमा, चेचक, खसरा, छोटी माता, डेंगू, गलसोथ, इन्फ्लुएंजा, कोविड नाइन्टीन, एच फाइव एन वन यानी बर्ड फ्लू, एच वन एन वन यानी स्वाइन फ्लू, जेई जापानी इंसेफ्लाइटिस, चमकी बुखार, हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस सी। यह जितने भी आप रोग देखे यह सारे के सारे रोग जो हैं यह वायरस यानी विषाणु से होने वाले रोग हैं। चलिए अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले आप एक, एक बार इसको और एक चार्ट को देख लीजिएगा, जो चार्ट जो है वायरस से होने वाले रोगों को की जानकारी दे रहा है। वायरस से जो रोग हुए हैं इन रोगों की जानकारी जो यह चार्ट दे रहा है, इस चार्ट को एक बार और हम लोग देखें। देखिए मेनिनजाइटिस, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन आएगा मेनिनजाइटिस रोग जो है किससे होता है, तो वायरस से होता है। रेबीज, तो रेबीज जो भी होता है यह भी आपका वायरस से होने वाला रोग है। मेनिनजाइटिस, रेबीज, पोलियो और पीलिया। देखिए पोलियो और पीलिया, हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी उसी में आ जाएगा। फिर एड्स और ट्रेकोमा, एड्स, एड्स जिसके जांच के लिए एलिसा टेस्ट होता है, तो एड्स और ट्रेकोमा यह भी आपका वायरस से होने वाला रोग है। फिर चेचक और खसरा, चेचक और खसरा, छोटी माता और डेंगू, छोटी माता और डेंगू, गलशोथ और इन्फ्लुएंजा, गलशोथ और इन्फ्लुएंजा। उसके बाद कोविड नाइन्टीन, यहाँ पे आपका हार्पीज, उसके बाद से आपको बताए थे bird flu H five N one, swine flu H one N one, JE जापानी इंसेफ्लाइटिस और चमकी बुखार। यह जितने आप बीमारी देखे यह सारे के सारे आपके वायरस से होने वाली बीमारी है। तो यहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन यहां से बनते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलेंगे। क्वेश्चन नंबर हमारा जो छह है, देखिएगा ध्यान से, यह क्वेश्चन नंबर छह, ग्लूकोज तथा गैलेक्टोज मिलने से क्या निर्माण होता है? तो इसको भी हम लोग एक चार्ट के सहारे पहले देख लें। देखिए पहले आप क्या करिएगा, ग्लूकोज लिखिएगा, ठीक है। यह ग्लूकोज जो है इसमें क्या-क्या पाया जाता है, तो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, यह आपका ग्लूकोज। आपसे पूछेगा ग्लूकोज में क्या-क्या पाए जाते हैं, क्योंकि ग्लूकोज का जो फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच बारह और ओ सिक्स। यह आपका ग्लूकोज जो है सी सिक्स एच बारह और ओ सिक्स, यह आपका ग्लूकोज का फॉर्मूला हो गया। तो ग्लूकोज में क्या-क्या पाया गया, तो कार्बन पाया गया, हाइड्रोजन पाया गया और ऑक्सीजन पाया गया। यह ग्लूकोज जो है, यह ग्लूकोज एक बार लिखिए फिर, ग्लूकोज ग्लूकोज और ग्लूकोज। ग्लूकोज में अगर हम लोग फ्रुक्टोज को मिला देते हैं, ग्लूकोज में अगर हम लोग फ्रुक्टोज को मिला देते हैं, ग्लूकोज में अगर हम लोग ग्लूकोज को मिला देते हैं और ग्लूकोज में अगर हम लोग गैलेक्टोज को मिला देते हैं, देखिए ग्लूकोज में अगर हम लोग फ्रुक्टोज को मिलाते हैं, ग्लूकोज में हम लोग ग्लूकोज को मिलाते हैं और ग्लूकोज में हम लोग गैलेक्टोज को मिलाते हैं तो क्या बनते हैं? अगर हम लोग ग्लूकोज में फ्रुक्टोज को मिला दिया गया तो यह जो बन जाएगा यह आपका सुक्रोज बनेगा। ग्लूकोज में अगर आप फ्रक्टोज को मिला दिए क्या बना? सुक्रोज बना। ग्लूकोज में ग्लूकोज को अगर हम मिलाते हैं यह माल्टोज बन जाता है। और ग्लूकोज में अगर हम लोग गैलेक्टोज को मिलाते हैं तो लैक्टोज बन जाएगा। क्या बनेगा? लैक्टोज बन जाएगा। ग्लूकोज में अगर हम फल मिलाए यानी फ्रुक्टोज तो यह सुक्रोज बना। ग्लूकोज में ग्लूकोज ही मिला दिए तो यह माल्टोज यानी माल ज्यादा हो गया, ग्लूकोज की मात्रा ज्यादा हो गई तो ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज माल्टोज हो गया। ग्लूकोज में अगर फल मिला रहे फ्रुक्टोज यानी यह सुक्रोज हो गया। और ग्लूकोज में गैलेक्टोज मिला दिए, गैलेक्टोज यानी लैक्टोज बन जाएगा। तो आपका जो क्वेश्चन था ग्लूकोज के साथ किसको मिलाने का बात कर रहा था? गैलेक्टोज का। तो यह बनेगा एक निर्माण किसका करेगा? तो यह जो निर्माण करेगा देखिए गैलेक्टोज करे तो यह निर्माण कर देगा आपका लैक्टोज का। और चार ऑप्शन में आप देखिए यह ऑप्शन कहाँ है, तो यहाँ पे आपका सी नंबर में आपका जो ऑप्शन है यह लैक्टोज आपका सी नंबर में है। चलिए नेक्स्ट, इस चार्ट से हम लोग भी समझ सकते हैं, इसको हम लोग ऐसे देख चुके हैं। यह चार्ट में वही समझाने की कोशिश की गई है। ग्लूकोज के साथ फ्रक्टोज को मिलाया गया तो यह सुक्रोज बन गया है। ग्लूकोज के साथ फ्रक्टोज मिलाया गया तो यह सुक्रोज बन गया है। ग्लूकोज के साथ ग्लूकोज को मिलाया गया तो यह माल्टोज बन गया है। ग्लूकोज के साथ ग्लूकोज को मिलाया गया तो क्या बना है? यह माल्टोज बन गया है। और ग्लूकोज के साथ गैलेक्टोज को मिलाया गया, गैलेक्टोज यानी लैक्टोज बन गया है। ग्लूकोज के साथ अगर हम लोग गैलेक्टोज को मिलाते हैं तो लैक्टोज बन गया है। ग्लूकोज के साथ ग्लूकोज को मिलाया गया है तो माल्टोज बन गया है। और ग्लूकोज के साथ फ्रक्टोज को मिलाया गया तो यह सुक्रोज बन गया है। चलिए हम लोग चलते हैं। यह जो है ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले देखिए यह डिस्क्रिप्शन भी आ गया, तो डिस्क्रिप्शन आने से पहले हम लोग देखेंगे क्वेश्चन। देखिए यह है आपका क्वेश्चन उत्तोलक। क्वेश्चन आपका क्या है? उत्तोलक से। तो इसको पहले आप समझ लीजिए एक बार, डिस्क्रिप्शन ही पहले आ गया, कोई बात नहीं। एक होता है प्राथमिक उत्तोलक, एक होता है आपका द्वितीयक उत्तोलक, एक होता है तृतीय उत्तोलक। तो प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक उत्तोलक जानने के लिए हम लोग तीन बातों पर ध्यान देंगे। आलंब, भार, आयास। आलंब, भार, आयास। आप देखिए यह आपका कैंची है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा इसको। बीच में कोई भी चीज होता है, देखिए यहाँ पे तीन चीज है, कलर कर दे रहा है इसको हम। देखिए अगर यह बीच हो गया, बीच में, बीच में, बीच पॉइंट जो होता है कोई भी यंत्र होगा उसके अगर बीच में अगर आलंब आया, आलंब यानी अगर कोई भी यंत्र है उसके बीच में जोड़ आया, बीच में अगर आलंब आया तो वह प्राथमिक उत्तोलक हो जाएगा, प्राथमिक उत्तोलक हो जाएगा।
अगर बीच में भार आएगा तो वह द्वितीयक उत्तोलक होगा। अगर बीच में जो है आयास आया, आयास यानी बल का प्रयोग जो होता है, तो यह आपका तृतीय तृतीय उत्तोलक हो जाएगा। अगर आपका आलंब बीच में आता है कोई भी यंत्र में तो वह प्राथमिक उत्तोलक। अगर भार बीच में आया, जैसे सरावता है उसके बीच में भार यानी नींबू को जब सरावता में हम लोग डालते हैं, सरावता यानी जब हम कसैली को काटते हैं सरावता से, तो कसैली को काटा जाता है सरावता से, तो वह जो है आपका वह द्वितीय उत्तोलक में आता है, क्योंकि भार जो है कसैली जो होता है बीच में रखा जाता है काटने के लिए। नींबू निचोड़ने वाला जो मशीन होता है उसको भी भार यानी नींबू है भार है उसको बीच में रखा जाता है, तो बीच में अगर भार आता है तो वह द्वितीय उत्तोलक हो जाएगा। और आयास यानी बल का प्रयोग अगर बीच में किया गया तो यह तृतीयक उत्तोलक हो गया। जैसे आपका चिमटा जो होता है वह किसका है, तो तृतीयक उत्तोलक का एग्जाम्पल है। यहां पर आपका मनुष्य का हाथ, तो मनुष्य का हाथ जो होगा तो इसमें हम लोग हाथ से कोई चीज उठाते हैं तो जो बल पड़ता है वह बीच में पड़ता है, तो हाथ जो हो जाएगा यह किस उत्तोलक का एग्जाम्पल है, तो यह तृतीयक उत्तोलक का एग्जाम्पल हो जाएगा। चलिए अब हम लोग डिस्क्रिप्शन को देख लें। तृतीयक श्रेणी का उत्तोलक इस वर्ग के उत्तोलक में देखिए वही चीज लिखा हुआ है, समझ जाइएगा इसको। तृतीयक श्रेणी का उत्तोलक इस वर्ग के उत्तोलक में आलंब, आलंब भार के बीच में कौन आया है, तो देखिए बीच में जो लिखा हुआ है बीच में यानी यहां पर आयास आया है, आयास आया है, यानी जब बीच में आएगा यह तो तृतीयक उत्तोलक हो जाएगा। आयास बीच में आएगा तो क्या हो जाएगा, तृतीयक उत्तोलक। आलंब बीच में आएगा तो प्राथमिक उत्तोलक, और भार बीच में आएगा तो द्वितीयक उत्तोलक। इसमें देखिए आलंब और भार के बीच में किसे लाया गया, आयास, आयास यानी बल। तो जब आयास बीच में आएगा तो यह कौन सा उत्तोलक हो जाएगा, तृतीयक उत्तोलक, जो कि आपको मैं पहले ही बता चुका हूं। इसका यांत्रिक लाभ जो होता है सदैव एक से कम होता है। इसका यांत्रिक लाभ जो होगा सदैव एक से कम होगा, यानी तृतीयक उत्तोलक का जो यांत्रिक लाभ होता है वह एक से कम होता है। यही BPSC के पेपर में दिया हुआ था। एग्जाम्पल के तौर पे चिमटा जो आप लोग को बता चुके हैं, चिमटा जो है यह तृतीयक उत्तोलक का एग्जाम्पल है, और मनुष्य का हाथ, यह बहुत दोनों एग्जाम्पल तृतीय उत्तोलक के एग्जाम्पल में बहुत बार आ चुके हैं, चिमटा और मनुष्य का हाथ।
अब हम लोग चलेंगे द्वितीयक उत्तोलक। अब तो द्वितीयक उत्तोलक में क्या होगा, देखिए द्वितीयक उत्तोलक में जो होने वाला है, ध्यान दीजिएगा, आलंब, आलंब आयास के बीच में, यानी बीच में यहां पर कौन आ जाएगा, भार। तो जब भार बीच में आएगा तो यह हो जाएगा द्वितीयक उत्तोलक। और द्वितीयक उत्तोलक में आप लोगों को बताए थे सरौता, नींबू निचोड़, निचोड़ने वाला मशीन। देखिए सरौता, नींबू निचोड़ने की मशीन, एक पहिए की कूड़ा ढोने की गाड़ी। कूड़ा ढोने वाले गाड़ी में चक्का जो होता है वह आगे होता है, नहीं उस, और हम लोग बीच में चक्का आगे रहता है, बीच में कूड़ा ढोने वाला आपका खाली स्थान रहता है जिसमें कूड़ा को ले जाता था, और एक हैंडल पकड़कर, हैंडल जो होता है जिसे जो वर्कर होते हैं इसको ढोकर ले जाते हैं। तो बीच में आपका क्या पड़ा, भार, और बीच में जैसे भार पड़ेगा द्वितीय उत्तोलक, तो द्वितीय उत्तोलक देखिए इसमें भार आलंब और आयास के बीच में रहता है। इसमें यांत्रिक लाभ सदैव जो होगा वह एक से अधिक होता है। देखिए तृतीयक उत्तोलक में यांत्रिक लाभ जो होता है वह एक से कम होता है, द्वितीयक उत्तोलक में यांत्रिक लाभ एक से अधिक होता है, और प्राथमिक उत्तोलक में यांत्रिक लाभ जो होता है वह एक से ज्यादा, एक से कम और एक के बराबर भी हो सकता है। तो हम लोग अब देखने वाले हैं प्राथमिक श्रेणी का उत्तोलक। देखिए इसमें आलंब जो है, प्राथमिक श्रेणी के उत्तोलक में हम लोग जो आलंब देखने वाले हैं, यह आलंब जो है यह बीच में ला लेंगे किसके, भार और आयास के बीच में। तो भार और आयास के बीच में जब आलंब आ जाएगा तो यह प्राथमिक उत्तोलक के एग्जाम्पल हो जाएंगे। देखिए प्रथम श्रेणी का उत्तोलक, इसमें आलंब जो है यह आयास तथा भार के बीच में होते हैं। इस प्रकार के उत्तोलक में यांत्रिक लाभ आप लोग को बता चुके हैं, एक से ज्यादा, एक के बराबर और एक से कम भी हो सकता है। इसका एग्जाम्पल जो है कैंची, पिलास, सिणास, कील उखाड़ने की मशीन, शीश झूला, साइकिल का ब्रेक, हैंड पंप, यह जो है प्राथमिक उत्तोलक के एग्जाम्पल है। तो आप देखिए प्राथमिक उत्तोलक में यांत्रिक लाभ जो है सदैव एक से ज्यादा, एक के बराबर या एक से कम भी हो सकते हैं। द्वितीयक उत्तोलक में एक से ज्यादा हमेशा यांत्रिक लाभ होगा और तृतीयक उत्तोलक में यांत्रिक लाभ जो होते हैं वह एक से कम होते हैं। और जो बीच में आएगा, अगर आलंब बीच में आया यानी ज्वाइंट, आलंब कहने का अर्थ है जोड़, अगर जोड़ बीच में आया, ज्वाइंट बीच में आया यानी आलंब बीच में आया तो वह प्राथमिक उत्तोलक हो जाएंगे। भार बीच में आया तो वह द्वितीयक उत्तोलक हो जाएंगे, और आयास यानी बल बीच में आया तो वह तृतीयक उत्तोलक हो जाएंगे, और उसका एग्जाम्पल आप सभी को बता दिया गया है। चलिए अब हम लोग चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर नौ, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक रंग नहीं है? तो चलिए इसको भी अच्छा से समझिए आप डीप में, एक एक पॉइंट आपके माइंड में बैठ जाना चाहिए। हरा, नीला और लाल, यानी आप क्या क्या देखे थे? हरा देखे हैं, नीला देखे हैं और लाल देखे हैं। हरा, नीला, लाल, यह जो है यह आपके प्राथमिक रंग है। हरा, नीला, लाल जो है यह आपके प्राथमिक रंग है। हरा, नीला, लाल यह आपके प्राथमिक रंग है, और यह तीनों रंगे रंगों के मेल से हरा, नीला, लाल, हरा, नीला, लाल, यह तीनों रंगों के मेल से सफेद का निर्माण हो जाएगा। हरा, नीला जितने भी टेलीविजन, इन सभी दूरदर्शन टेलीविजन वाले जितने भी है, सीडी, एलईडी, सब में यह कलर आपको मिलता है। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था प्राथमिक रंग नहीं है, तो देखिए हरा होगा, नीला होगा, लाल होगा। प्राथमिक रंग कौन सा नहीं है? पीला नहीं होगा। आपको पता है प्राथमिक रंग, तो इसका एक ट्रिक होता है, ह नीला, हरा, नीला, लाल। हरा, नीला, लाल जो है यह प्राथमिक रंग है। अब हम लोग चलेंगे द्वितीयक रंग देखेंगे। तो द्वितीयक रंग जब देखेंगे हम लोग, देखिए तो हरा और नीला के मिलने से, यानी यह दोनों को मिलाने से पीकॉक नीला, पीकॉक नीला रंग बनता है। हरा और नीला के मिलाने से पीकॉक नीला, जिसे हम लोग द्वितीयक रंग कहते हैं। क्या कह देंगे? द्वितीयक रंग। पीकॉक नीला क्या है? द्वितीयक रंग। देखिए दो रंगों के मेल से बना है, हरा और नीला के मिलने से हमारा बना है पीकॉक नीला। वैसे ही नीला और लाल को मिला देंगे तो यह मेजेंटा कलर तैयार हो जाता है, यह मेजेंटा कलर तैयार हो जाएगा। नीला और लाल को अगर हम लोग मिला देंगे तो मेजेंटा कलर बनेगा। नीला और लाल मिल जाएगा तो कौन सा कलर बनेगा? तो यह मेजेंटा कलर का निर्माण हो जाता है। और लाल और हरा को मिलाने से पीला कलर का निर्माण हो जाता है। लाल और हरा को मिलने से पीला कलर का निर्माण हो जाता है। तो द्वितीयक रंग आप लोग देखिएगा, तो द्वितीयक कलर में आपका क्या हो जाएगा? द्वितीयक में आपका हो जाएगा पीकॉक नीला, मेजेंटा।
और पीला, यह जो है यह आपका द्वितीयक रंग हो गया। प्राथमिक रंग आप देखिए, प्राथमिक रंग में हम लोग ले लेंगे, अगर लाल जो है यह प्राथमिक रंग है और लाल के साथ अगर हम लोग पीकॉक नीला को मिला दिया जाए, यानी द्वितीय कलर पीकॉक नीला, लाल आप देखे हैं प्राथमिक रंग में लाल देखे हैं और द्वितीय कलर में आप क्या देखे हैं पीकॉक नीला, इसे हम लोग मिला दें तो सफेद कलर बनेगा, सफेद रंग बन जाएगा। कौन सा कलर हो जाएगा? सफेद कलर हो जाएंगे। प्राथमिक रंग में से हम लाल लिए और द्वितीयक में से हम क्या ले लिए? पीकॉक नीला ले लिए और मिलाने से यह सफेद रंग का निर्माण होगा। वैसे ही प्राथमिक रंग से अगर हम नीला को ले लें, प्राथमिक से अगर हम लोग नीला ले लें और द्वितीयक रंग से अगर हम लोग पीला ले लें और इसको भी मिला दे तो यह जो रंग तैयार होगा आपका सफेद रंग हो जाएगा। वैसे ही अगर हम प्राथमिक कलर से हरा ले लें और द्वितीय कलर से हम लोग मेजेंटा ले लें तो इससे भी क्या बन जाएगा मेरा कलर? सफेद कलर तैयार हो जाएगा। क्या इसको याद करेंगे हम लोग चार्ट को? नहीं, इसे हम लोग इस फिगर से ही समझ सकते हैं। देखिए यह आपका द्वितीय कलर है मेजेंटा और इसके सामने जो कोन बना है और इस कोन पे जो कलर है यानी हरा, यह दोनों को अगर आप मिला देते हैं तो आपका बनकर तैयार हो जाएगा सफेद। वैसे ही आपका द्वितीय कलर पीला है और पीला के सामने जो कोन का निर्माण है, जो त्रिभुज में यह कोन बना है और इस कोन पे जो कलर है इस कलर को मिला देते हैं पीला के साथ तो यह बनकर तैयार हो जाएगा सफेद। वैसे ही आप आइए द्वितीय कलर पीकॉक नीला जो है, इस पीकॉक नीला के सामने जो त्रिभुज में आपका कोन बना है और इस कलर को मिला दीजिए लाल, पीकॉक नीला के सामने क्या है तो लाल है, इसको अगर मिला देते हैं तो यह तैयार हो जाता है सफेद कलर। तो आप समझे प्राथमिक रंग, द्वितीयक रंग और प्राथमिक एक और द्वितीयक एक मिलाने से सफेद का कैसा निर्माण हुआ, आप इस कंसेप्ट को भी बारीकी से समझ पाए। चलिए अब इसी को हम लोग यह चार्ट से देख सकते हैं। यह सीक्वेंस में चार्ट बना हुआ है और वही चार्ट है, इस चार्ट को आप देखिए।
प्राथमिक रंग में आप लोग देखे हैं लाल, हरा, नीला, यह नीला लिखा हुआ है, यह नीला है, यानी आप लोग को बताए थे ह नीला, ह नीला प्राथमिक कलर में, हरा, नीला और लाल। द्वितीय कलर में आप देखे थे मेजेंटा, पीकॉक नीला और पीला। आप लोग को बता चुके थे मैप के सारा, यहाँ पे आपका हरा था, यहाँ पे आपका नीला था और यहाँ पे आपका लाल था। अगर हम लोग हरा और नीला मिला रहे थे तो जो कलर तैयार हो रहा था आपका, यहाँ पे देखिए पीकॉक नीला तैयार हो रहा था, नीला और हर, नीला और लाल मिला रहे थे तो यहाँ पे मेजेंटा बन रहा था, और लाल और हरा मिला रहे थे तो पीला बन रहा था। वही इस चार्ट में दिखाया गया है, लाल और नीला, लाल और नीला जो मनाया गया था तो मेजेंटा वही है। हरा और नीला, हरा और नीला के साथ देखिए पीकॉक नीला बना था, और लाल और हरा, लाल और हरा के साथ आपका पीला हुआ बना था तो पीला हो गया। दो रंग परस्पर मिलने से सफेद प्रकाश उत्पन्न होता है तो उन्हें पूरक रंग कहते हैं। अगर दो रंगों को मिला दिया जाए और सफेद कलर बन जाए तो उसे हम लोग पूरक रंग कहेंगे। क्या कहेंगे? पूरक रंग कहेंगे, जो यह चार्ट में आपको बताया गया है, इसके पहले भी हम आप सभी को बता चुके हैं। अब देखिए यह क्वेश्चन इस सेशन का यह लास्ट क्वेश्चन होगा आपका। यह सेशन काफी अगर आपको दमदार लगा हो तो पहले आप ध्यान से देखे हैं, पढ़े हैं, सुने हैं, और सेशन समाप्त होने के बाद खुद से पहले आप लिखने का प्रयास करिए जो जो आप थ्योरी पढ़े हैं, और पुनः फिर वीडियो चलाकर और अपने नोट्स को इस वीडियो में जो कराया गया उससे मैच कराइए। देखिए आपका हंड्रेड परसेंट जो है कंप्लीट हो चुका है। अगर आप पहले ही नोट्स बनाना शुरू कर दीजिएगा, पीपीटी पीडीएफ के चक्कर में लग जाइएगा, तो यह आपके माइंड में न जाकर सिर्फ नोटबुक में पड़ा रह जाएगा और एग्जाम में काम आने वाला नहीं है। तो अगर आप चाहते एग्जाम में काम आए तो आप बारीकी से एक एक पॉइंट को ध्यान से देखिए, पढ़िए, सुनिए और समझिए, ना कि लिखने का प्रयास करिए। निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक रंग नहीं है? अब द्वितीयक रंग का बात कर रहा है तो आप अभी जस्ट क्या देखे हैं, अभी आप लोग देखे हैं, अभी आप लोग देखे हैं जस्ट ह नीला, यानी हरा, नीला और लाल, यह तीन कलर जो देखे हैं यह आपका प्राथमिक कलर है। क्या है? प्राथमिक कलर। तो देखिए प्राथमिक कलर कौन कौन सा है, तो हरा, नीला और लाल। और आप जो देखे हैं मेजेंटा।
पिकॉक नीला, पिकॉक नीला, मेजेंटा और पीला, यह जो आप देखे हैं यह आपका द्वितीयक रंग था। तो देखिए यह आपका द्वितीयक है, यह आपका द्वितीयक है और यह आपका द्वितीयक है। इसमें क्या नहीं होगा, तो इसका जो जवाब होने वाला है सफेद नहीं होगा, क्योंकि द्वितीय कलर आप लोग देख चुके हैं। तो इस तरह से आप जो इस सेशन में जो भी 10 एमसीक्यू देखे हैं और 10 एमसीक्यू के साथ साथ आप उसका डिस्क्रिप्शन देखे हैं, यह आपके लिए एक एक पॉइंट इसका काफी महत्वपूर्ण था। तो आप इसे एक से दो बार और देखिए और खुद से इस सारे पॉइंट को खुद से नोट में लिखिए, न कि आप वीडियो को रोककर या पीपीटी पीडीएफ को निकाल कर और छापने का काम करिए, क्योंकि सारे के सारे पॉइंट आपको कोई ऐसा बुक नहीं है जिस बुक में यह सारे तथ्य नहीं मिलते हैं। सारे तथ्य प्रत्येक बुकों में रहते हैं, लेकिन याद नहीं हो पाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।